गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं rgsir आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल logicalstdadda में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का थर्ड चैप्टर, जिसका नाम है the raja's dream. ये एक ऐसा स्टोरी है the raja's dream, जिसे पढ़ने के बाद आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो चलिए बने रहिए और इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो अभी पता चलेगा कि वास्तव में ये राजा का ड्रीम क्या था। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर the raja's dream, यानी राजा का सपना। इसको पढ़ने से पहले थोड़ा सा देख लीजिए कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। Have you ever had a funny strange dream, क्या ने, क्या आपने पहले कभी भी विचित्र सपना देखा है? Share it with your classmate, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करो। टेल देम, और उसे बताओ, if it had any connection with reality, और ये बताओ कि वो सचमुच कोई वास्तविकता से संबंध रखता हो, ठीक है ना। चलो ऐसे डिस्कशन करने था, किए तो भी ठीक, ना किए तो भी ठीक, ठीक है। चलिए, तो इसमें राजा था, इसका नाम था राजा Krishnachandra. Often heard his courtiers, वो प्रायः अपने दरबारी से सुना करते थे, complaining that Gopal love to make everyone appear like a fool. Gopal नाम का एक ऐसा व्यक्ति था उनके राज्य में जो सबको मूर्ख बनाते चलता था। There was hardly anyone in the court, ऐसा शायद ही कोई दरबार में होगा या था, who had not at once time another try to get their backs at Gopal, जो गोपाल को मूर्ख बनाना चाहता हो, ठीक ना, but always ended up looking like utter idiots, परंतु वो खुद मूर्ख बन के चला आता था। The raja knew that this was true, राजा ये जानता था कि यह सत्य है। It often rankled him that without uttering a single objectionable word the jester had made him feel silly more than once. So one day Krishnachandra decided to amuse himself by baiting Gopal. So एक दिन राजा ने निश्चय कर लिया कि एक बार गोपाल का मैं खुद मजाक उड़ाऊंगा, ठीक है, और मैं उस मजाक का मजा लूँगा। मतलब राजा ने ऐसा सोचा। तो उसने क्या किया, पूरे राज्य में ढिंढोरा पिटवा दिया कि मैंने राजा गोपाल के बारे में एक सपना देखा है, ठीक है। इस तरह से उन्होंने कुछ षड्यंत्र रचा, ठीक है, गोपाल को मूर्ख बनाने के लिए, ठीक है ना। चलिए देखते हैं कैसे हुआ आगे।
तो यहाँ देखिए, आ Gopal I have had a strange dream. बोले ओ गोपाल, मैंने एक बहुत ही विचित्र सपना देखा था। Announce the raja the next day. अगले दिन उन्होंने क्या किया, अनाउंस करवा दिया पूरे राज्य में। As soon as he saw Gopal in the court, और जितना जल्दी हो सके दरबार में किसको लाया गया, गोपाल को लाया गया। And everyone fell silent in order to listen to the king's dream. और सब कोई क्या था, बिल्कुल चुप था राजा के सपना को सुनने के लिए, आखिर उसने क्या देखा गोपाल के बारे में। उन्होंने बोला, आई ड्रीम्ड गोपाल, मैंने गोपाल के बारे में सपना देखा, that you and I were going for a walk and we reached a place, कि हम और गोपाल टहल रहे थे और एक ऐसे जगह पर पहुँचे where there were two pools, जहाँ दो पूल थे। One of the pools were filled with kheer, एक ऐसा पूल था जो खीर से भरा हुआ था, मतलब खीर वाला फूल था, पूल था। जैसे नदी होता है, नदी का पूल होता है, मतलब पानी से होता है, उस तरह से खीर वाला पूल था। Made of rich thick milk and the other full of horribly smelly dung. एक तो पूरा खीर से भरा हुआ था और दूसरा क्या था, बिल्कुल डंग मतलब गोबर से भरा हुआ है। Suddenly I fell into the milky pool and you into the rotting pool. अचानक क्या हुआ कि मैं मिल्की पूल यानी मैं दूध वाला यानी खीर वाला में गिर गया। राजा बोले कि मैं खीर वाला में गिर गया और जो गोपाल था वो कहाँ गिर गया, मक मतलब गोबर के पुल में गिर गया। ठीक है, इतना बात उन्होंने बताया गोपाल के बारे में कौन, राजा। On hearing this the courtier burst out laughing. यह सुनते ही पूरा दरबारी क्या कि जोर से ठहाके मारकर हंसने लगा। They obviously realised the thought of the jester covered from head to toe in muck. यानी सबको इसलिए मजाक उड़ाया कि सब समझा कि गोपाल तो है पूरा शरीर से लेकर पैर तक के बिल्कुल गोबर से लसा होगा बिल्कुल, है ना, बिल्कुल मतलब गंदा हो गया होगा, इसलिए जोर से ठहाके मारकर हंसने लगे। Gopal stood unruffled waiting for everyone to finish laughing. Gopal चुपचाप खड़ा हुआ था बिना कुछ मूवमेंट किए हुए और इंतजार कर रहा था कब सब हंसना बंद करें। And then surprise everyone by telling the kings with great humility that he had exactly the same dream. और सबको उसने आश्चर्यचकित कर दिया। शुरुआत में तो राजा के द्वारा सुनाया गया स्टोरी सबको आश्चर्यचकित कर दिया और with great humility that he had exactly the same dream. जब उसने बताया कि मैंने भी इसमें सेम सपना देखा है, कौन बोला, गोपाल।
मतलब गोपाल ने बोला कि अरे मैंने भी तो सपना सेम ही देखा है, ये तो कोई आप बोल रहे हैं, गोपाल बोल रहे हैं राजा को। तो बोला कि हाँ सच हो। तो बोला हाँ राजा देखिए ना। The king looked questioningly at Gopal and asked, उसने बहुत ही प्रसन्नतापूर्वक, मतलब प्रसन्न नहीं, मतलब उसके मन में शंका रहित क्वेश्चन आया और उसने गोपाल से पूछा, you mean everything happen in your dream just the way they happen mine, यानी कि तुम्हारा मतलब जो तुमने देखा अपने सपनों में वही सेम मैंने भी देखा था। तो बोला हाँ एकदम सही बोल रहे हैं। Yes Maharaj, Gopal replied. Yes Maharaj, Gopal replied. Gopal ने रिप्लाई उत्तर दिया कि हाँ महाराज हम बिल्कुल सही बोल रहे हैं, एकदम सेम सपना। Only your dream finished earlier, बस थोड़ा सा कम यह है कि आपका सपना जो है पहले समाप्त हो गया। My dream continued a little longer, मेरा जो सपना था थोड़ा सा लंबा चला, मतलब वो पूल में गिरने के बाद। I saw both of us coming out of the pool, मैंने देखा कि जब हम दोनों पूल में गिर गए, आप गिर गए खीर वाला में और मैं गिर गया गोबर वाला में, और उसके बाद क्या हो गया, हम दोनों उसमें से निकलने लगे। You cover in खीर, आप पूरा खीर से ढके हुए थे क्योंकि आप खीर वाला में गिरे हुए थे। And I covered in muck, और मैं पूरा गोबर से सना हुआ था। And then I saw that you are licking me and I was licking you in order to clean each other. और हमने देखा कि हम दोनों ने एक दूसरे को ऑर्डर दिया कि हम दोनों एक दूसरे को साफ करते हैं, तो आप मुझे चाटने लगे और मैं आपको चाटने लगा। <laughs> मतलब समझ रहे हैं कि नहीं, मतलब गोपाल राजा को चाटा यानी खीर को चाट रहा था, और राजा ओ my God उसने क्या किया, गोपाल को चाटना यानी कि गोबर को चाटना किया। ओ my God कितना मतलब भारी बेइज्जती किया नहीं। <laughs> चलिए आगे देखते हैं कि आगे क्या हुआ इसके बाद। The courtiers almost choked when they hear this, सारे दरबारी हक्का बक्का रह गए और तेरा के ई का बोल दिया गोपालवा। But unfortunately for everyone, परंतु अचानक सभी ने देखा the king was in a good mood, कि राजा तो क्या है अच्छे मूड में लग रहा है। सबको लगा कि राजा के बारे में ऐसा बोल दिया तो राजा तो गुस्सा आ जाएगा, अब बोलेगा सर कलम करवा दो, है ना। परंतु ऐसा नहीं हुआ, सलीम थोड़े ना है कि नहीं कि अनारकली के लिए कटवा दो, है ना। देखे कि नहीं देखे वो मूवी, जाओ सलीम को नहीं अनारकली को दीवार में चुनवा दो, है ना, ऐसा नहीं था। बट सिंपली उसने बोल मूड मूड मतलब अच्छे मूड में आ गया क्योंकि मजाक चल रहा था ना। And did not mind his legs being pulled a little, और उसने बुरा नहीं माना जब उसकी खिंचाई हुई गोपाल के द्वारा। In fact he had a good laugh at Gopal wit, बल्कि उसने तो जोर से ठहाका ही मारा गोपाल के चतुराई पर। सही बात है, कितना सुंदर सा जवाब दिया, ठीक है, किसने, गोपाल ने, बिल्कुल प्रेजेंस ऑफ माइंड के साथ, ठीक है।
तो ये कहानी जो है लिया गया था गोपाल भांड से, the jester from Bengal था, बाय रूपा गुप्ता पब्लिकेशन, ठीक है। तो कैसा लगा बताइएगा कमेंट सेक्शन में, कमेंट देते रहिएगा यार, जो भी देखते हो कमेंट दे दिया करो, ठीक है, ताकि मुझे हौसला है और मैं आगे वीडियो बनाऊँ। नहीं तो फिर क्या होता है ना कि जोश ठंडा पड़ जाएगा तो हम बना नहीं पाएंगे, ठीक है ना। काफ़ी रात भर जगराता करके बनाते हैं। तो हम आशा करते हैं कि आप लोग कमेंट कीजिए, जो थोड़ा सा लगे कमी तो बताइए कि हाँ गुरुजी थोड़ा सा समस्या है, तो समस्या का समाधान होगा, और कोई दुख दर्द हो तो वो भी बताइए, यहाँ पर ठीक हो जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।